Hello students, welcome to Vidya Institute. आज हम करेंगे class 10 circles NCERT example 2। बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, बहुत सारी बार एग्जाम में आता रहता है। Example 2 and example 3। Example 3 की वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी और उसका लिंक आपको इसके कमेंट्स में मिल जाएगा। तो आज करते हैं example 2 और ध्यान से समझेंगे क्या क्वेश्चन है। Two tangents TP and TQ are drawn to a circle with centre O. एक सर्कल जिसका centre O है उस पर दो टेंजेंट ड्रॉ की गई हैं external point from P, एक external point P से, कुछ ऐसे है ना, और सर्कल का सेंटर है O। तो P Q T prove करना है एंगल PTQ, ये वाला जो एंगल है angle PTQ twice angle OPQ, ठीक है। तो OPQ angle बना लेते हैं। और ये ज्वाइन भी कर लेते हैं। तो ये हमारा फिगर कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो प्रूव कैसे करेंगे, कंस्ट्रक्शन आप लिख सकते हो कि हमने OT को ज्वाइन किया है, लिख देता हूँ चलो, बहुत ही आसान तरीके से आपको बताने वाला हूँ। ज्वाइन OT OPPQ, हालांकि फिगर में ही है, कोई कंस्ट्रक्शन में लिखना जरूरी नहीं है वैसे। प्रूफ देखो, in triangle TPQ, TPQ triangle में TP और TQ equal है। Reason, tangents from external point are equal in length. ठीक है, इतना ही लिख दिया, बहुत है बस ये। तो जब ये इक्वल है तो angle T P Q, T P Q मतलब ये वाला एंगल और एंगल TQ ये दोनों इक्वल होंगे और इन दोनों को हम x मान लेते हैं। Angle opposite to equal sides. ठीक है, तो यहाँ लिख देते हैं हम इसको x और ये हमारा x हो गया। अब इन ट्रायंगल, अगेन इसी ट्रायंगल में angle sum property, x plus x plus angle PTQ 180 है ना, एंगल सम प्रॉपर्टी। तो angle PTQ 180 minus two x, या अभी इसमें से हम 2 कॉमन भी ले लेते हैं, एक स्टेप और कर लेते हैं, 90 माइनस एक्स। अब हम इसको फर्स्ट इक्वेशन डाल देते हैं। देखो आपको ऐसे याद रखना है कि हमें PTQ चाहिए था तो हमने PTQ की वैल्यू निकाल ली। अब हमें क्या चाहिए, OPQ जो प्रूव करना है उसमें हमें क्या चाहिए, OPQ। तो अब हम OPQ निकालेंगे तो उसके लिए आपको देखना है angle OPT, angle OPT कितना है 90, region radius and tangent perpendicular to each other at point of contact. अब OPT को हम क्या लिख, OPT को क्या लिख सकते हैं, OPQ plus X, OPQ ये वाला एंगल और प्लस X क्योंकि पूरा मिला के ये बन रहा है हमारा, तो इसकी जगह लिख देते हैं OPQ plus X। तो OPQ की वैल्यू कितनी आ गई, 90 माइनस एक्स, और हमारा क्वेश्चन भी ख़त्म हो गया क्योंकि फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड ये वाली वैल्यू उठा के हम यहाँ पे रख देंगे, तो angle PTQ twice of angle OPQ।
तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा सभी को। अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट्स करना मेरे को। और हमारे चैनल पे ज़्यादातर आपको NCERT और NCERT एग्जाम्पलर के क्वेश्चन मिल जाएंगे नाइन्थ से ट्वेल्थ क्लास तक। तो जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको रेगुलर इसका अपडेट मिलता रहे। Thank you very much.